नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शुभांगी सिंह मिश्रा और आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम Icons Of MP में बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ ब्लू नेबा टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड के डायरेक्टर और CEO मिस्टर Nikhil Srivastava जी मौजूद हैं, जो कि renewable energy के क्षेत्र में एक जाना पहचाना नाम है। इनकी कंपनी ब्लू नेबा टेक्नोलॉजीज की टैगलाइन कहती है प्रिजर्विंग द प्लैनेट, मतलब हमें मिलकर अपने प्लैनेट की रक्षा करनी है। सर, बहुत स्वागत है आपका news18 में।
Thank you Shubhangi.
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले सर आपसे यही जानना चाहेंगे, सबसे पहले तो आप हमें अपने बारे में बताइए और उसके बाद बताइए कि ब्लू नेबा टेक्नोलॉजीज किस तरह से काम करती है, कितना समय आपकी इस कंपनी को हो गया।
शुरू से हम लोग इंजीनियरिंग फील्ड में रहे हैं, by profession I am an engineer और हमारे फैमिली में भी सभी इंजीनियर्स थे। मैंने टेलीकॉम में इंजीनियरिंग की थी और मैं टेलीकॉम में 1995 से लेकर के 2017 तक एसोसिएटेड था। तो पूरा टेलीकॉम का जो रेवोल्यूशन था, जो कि आप सबने देखा होगा कि जहाँ पर छोटे पी एस एन फ़ोन्स होते थे और बहुत ही कम फ़ोन मिलते थे, धीमे धीमे मोबाइल सबके पास, डेटा कॉल सबके पास ही अवेलेबल था। तो इस रेवोल्यूशन का मैं पार्ट था और <clears throat> मैंने इंडिया में और करीब बारह बारह तेरह साल मैंने दूसरी कंट्रीज़ में भी काम किया है। फिर वापस जब टेलीकॉम में काफ़ी कंसोलिडेशन था, उस समय मैं टेक्निकल लाइन में काफ़ी सीनियर था। That time I thought कि अब एक समय आ गया है कि मैं <clears throat> line change करूं, और उस समय मेरे को solar फील्ड एक ऐसी फील्ड दिखी जिसमें कि वही स्टेटस था जो कि टेलीकॉम का करीब पंद्रह साल पहले था। और हर घर में मुझे लग रहा था कि इन घरों में डिस्ट्रीब्यूटेड पावर की इतने सालों के बावजूद भी इंडिया में पावर की कमी कमी थी और ट्रांसमिशन के ऊपर भी बहुत लोड पड़ता है। डिस्ट्रीब्यूटेड solar power लगा करके, घर घर में solar लगा करके हम ट्रांसमिशन लाइंस के ऊपर से भी लोड कम कर सकते हैं और हर आदमी अपने घर में अपनी खुद की बिजली भी बना सकता है। इस चीज़ को लेकर के हमने <clears throat> शुरू की अपनी कंपनी गुड़गांव में, लेकिन मैं खुद Madhya Pradesh से हूँ, भोपाल से हूँ। तो फिर मेरे को लगा कि भोपाल जो कि काफ़ी फ्लैट है और बहुत अच्छी सनशाइन भी है और घर भी यहाँ पे इंडिपेंडेंट हाउसेज हैं, तो हमारा मेन काम अभी भोपाल और Madhya Pradesh में ही होता है। Madhya Pradesh में हमारे करीब तेरह चौदह डिस्ट्रिक्ट्स में हमने काम किए हुए हैं और आज की डेट में हमने करीब आठ सौ नौ सौ घरों में हम solar लगा चुके हैं।
बिल्कुल, तो जैसा आपने जिक्र किया कि solar energy पर आपने फोकस किया, renewable energy के क्षेत्र में ही क्यों आगे बढ़ने का आपको ख्याल आया, कहां से प्रेरणा मिली आपको इसके लिए?
आज की डेट में टावर कंपनियां सबसे ज़्यादा डीजल यूज़ करती हैं इंडियन रेलवेज़ के बाद। वहाँ पर भी हमें <clears throat> बहुत डिफरेंट सोल्यूशन लगाते थे, तो हमने टावर्स में भी काफ़ी सारे सोलर्स लगाए और ग्रीन एनर्जी की ज़रूरत बहुत थी, क्योंकि गुड़गांव में जहाँ पे मैं रहता था उस समय पे, वहाँ पर इतनी ज़्यादा पोल्यूशन रहता था कि अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक गुड़गांव मतलब रहने के लायक जगह नहीं रह पाती थी। इसलिए <clears throat> सस्टेनेबिलिटी के ऊपर काम करना कि देश को और विश्व को भी इससे बचाना बहुत ज़रूरी था कि हमें अपना प्लानट, जैसे कि हमारी कंपनी की टैगलाइन है प्रिजर्विंग द प्लानट, हम इस प्लानट को प्रिजर्व करके अपनी आगे की जनरेशन को अच्छे से देना चाहते हैं। और solar के दो इंपॉर्टेंट फ़ायदे ये हैं कि एक तो ये हरित ऊर्जा है, दूसरा ये है कि हमारे देश को ऊर्जा की ज़रूरत भी बहुत है। इन दोनों को जोड़ करके इसमें business as well as economics और इन्वायरमेंट दोनों का बहुत सेंस था, इसलिए हम इस फील्ड में आगे बढ़े।
बिल्कुल, तो चलिए ये तो आपने बताया कि आप कैसे इस फील्ड में आगे बढ़े। अब आपकी कंपनी पर आते हैं। ब्लू नेबा टेक्नोलॉजीज किस किस तरह की सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जरा विस्तार से बताइए।
देखिए, solar में बहुत तरीके के प्रोजेक्ट्स होते हैं, छोटे प्रोजेक्ट से लेकर के एक किलो वाट, पाँच सौ वाट पीक के से भी लेकर के जहाँ पर कि एक सोलर पैनल लगा करके आप चार लाइट जला सकते हैं, पंखा करा सकते हैं। और अगर आपने जो देखा होगा कि बहुत सारे गीगावाट लेवल के प्रोजेक्ट हो रहे हैं आज पूरे विश्व में, दूसरे नंबर के इवन पहले नंबर के प्रोजेक्ट्स भी हमारे solar के हमारे इसमें लगे हुए हैं। लेकिन इस सेगमेंट में मेरा टारगेट था कि मैं रेसिडेंशियल solar और छोटे जो उद्योगपति हैं, जो छोटे इंस्टीट्यूट्स, कॉलेजेस हैं, इस इन इन लोगों के लिए हमारा हमको solar लगाने का था। तो हम करीब 500 किलोवाट, जिससे कि हम कहें कि एक अच्छी इंडस्ट्री चल सकती है, उस लेवल के प्रोजेक्ट्स पे हम करते थे। Solar में दो तीन तरीके के सिस्टम होते हैं। एक बैटरी वाला सिस्टम होता है जिसमें कि बिजली आप बना करके अपने <clears throat> घर में रख सकते हैं और उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं जब ना रहे। और एक होता है ऑन ग्रिड सिस्टम, जिसमें बिजली आप जितनी बनाएंगे उसको इस्तेमाल करिए और बाकी आप उसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं ग्रिड को, जिसको कि आप जब रात को इस्तेमाल करेंगे तो उसके बदले में आपको उसका क्रेडिट मिलता है। ये सिस्टम को हम लोग ज़्यादातर ऑन ग्रिड सिस्टम्स करते हैं और रूरल एरियाज़ में हम लोग ऑफ ग्रिड सिस्टम करते हैं। बाकी हम लोग और भी प्रोडक्ट्स हैं solar के, जैसे solar lights, solar garden lights, इस टाइप के प्रोडक्ट्स भी हम लोग मार्केट में प्रोवाइड करते हैं।
चलिए, तो काफ़ी रेंज है प्रोडक्ट्स की जो आप प्रोवाइड करते हैं, आपकी ब्लू नेबा टेक्नोलॉजीज प्राइवेट प्रोवाइड करती है। एक और आपसे जानकारी चाहेंगे, solar panels power plant system कितने टाइप के होते हैं और क्या इसे लगाने के लिए किसी तरह की सब्सिडी भी मिलती है?
जैसा कि मैंने आपको बताया, मेनली solar power plant दो तरीके के होते हैं, ऑफ ग्रिड और ऑन ग्रिड। ऑफ ग्रिड वहाँ लगाते हैं जहाँ पर बिजली की कमी हो, जहाँ पर हमें ज़रूरत है, बिजली नहीं मिल रही है और हमको, इसलिए हम सोलर पैनल इस्तेमाल करके बिजली बनाएंगे और और बैटरी में स्टोर करके अगले दिन यूज़ कर सकते हैं या रात को यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात है जहाँ पर अगर हमें बिजली, हमें अपना बिल करना है, क्योंकि आज की डेट में हर साल करीब तीन परसेंट से लेकर के पाँच परसेंट तक बिजली का बिल बढ़ता जा रहा है, उसको कम करने के लिए ऑन ग्रिड सिस्टम लगाते हैं। बहुत ही अच्छा सिस्टम है, बहुत अच्छे से काम करता है ये। और इसमें जितनी बिजली आप बनाएंगे वो आपके आपके खुद आप घर में इस्तेमाल करेंगे और जितनी बिजली आपके पास एक्स्ट्रा रहेगी वो आप एक्सपोर्ट कर देंगे। तो ये हम लोग ज़्यादातर हम लोग ऑन ग्रिड सिस्टम ही लगाते हैं रेजिडेंशियल solar उसमें।
तो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। बिजनेसेस और कमर्शियल स्पेसेस वालों को solar panels लगाने से क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं, जरा आप बताएं।
जैसा कि मैं पहले आपको बता रहा था <clears throat> कि हम हर तरीके के हम रेजिडेंशियल घरों में और उद्योग उद्योगों में सब जगह पे solar लगाते हैं। हमारे जो रेंज ऑफ कस्टमर हैं वो होटल्स हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, शोरूम्स हो गए, इवन क्रशर्स में हमने लगाए हुए हैं। रेजिडेंशियल में गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी है जो कि करीब दस किलोवाट तक तकरीबन नाइन्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ की सब्सिडी होती है। ये गवर्नमेंट ने सब्सिडी ने अब गवर्नमेंट ने एक नेशनल पोर्टल चालू किया है जिसमें उपभोक्ता खुद ही उस सब्सिडी के लिए अप्लाई कर सकता है और सिस्टम लगाने के बाद वो सब्सिडी डायरेक्ट उसके अकाउंट में आएगी। ये सिस्टम पिछले अगस्त से शुरू हुआ था, इसको तकरीबन एक साल हो गए हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा है। इसमें हर वेंडर को अपने आप को एम्पैनल कराना पड़ता है एमपीईबी से और उसमें उसको ये सब्सिडी मिल जाएगी। दूसरी बात हुई उद्योगों के लिए, उसमें गवर्नमेंट ने सबसे पहले तो बिजनेसेस को जीएसटी का इनपुट क्रेडिट मिल जाता है। दूसरी बात है कि उनको जो साइज़ होती है सोलर पैनल लगाने की एक किसी बिजनेस में, वो साइज़ करीब 50 किलोवाट से लेकर के 100 किलोवाट और ज़्यादा रहती है, तो उसमें पर किलोवाट प्राइसेस काफ़ी कम हो जाती हैं और इसमें आप लोग एक कैपिटल डिप्रिसिएशन यूज़ कर सकते हैं जो कि तकरीबन 40% होता है। तो वो डिप्रिसिएशन 40% अगर आपने मान लिया 10 लाख का इन्वेस्टमेंट किया और उसमें आपने 4 लाख का डिप्रिसिएशन यूज़ कर लिया तो आपकी जो टैक्स की सेविंग काफ़ी अच्छी रहती है। आप तकरीबन उसमें अपना 25% उसका तो 1 लाख रुपए के करीब का आप टैक्स बचा सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने बिजनेसेस को मेनली डिप्रिसिएशन का बेनिफिट दिया हुआ है।
बिल्कुल, यानी कुल मिलाकर ये कहा जाए कि फ़ायदा तो है लोगों को और अगर सही जानकारी मिले तो काफ़ी अच्छी चीज़ है अगर वो solar panels का ना सिर्फ अपने रेसिडेंशियल में बल्कि कमर्शियल में भी यूज़ करते हैं। एक और जानकारी आपसे चाहेंगे निखिल जी कि रूफटॉप solar panels का मेंटेनेंस कैसे किया जा सकता है? अगर हमने लगवाया है solar पैनल तो हम इसको मेंटेन कैसे करेंगे?
रूफटॉप सोलर वैसे काफ़ी मेंटेनेंस फ्री सिस्टम है, लेकिन अगर हम एक तरीके से लें तो मेंटेनेंस फ्री का मतलब ये नहीं होता है कि लगाकर उसको भूल जाना। ऑब्वियसली उसके, क्योंकि उसके ऊपर ग्लास रहता है तो उसकी थोड़ी क्लीनिंग की ज़रूरत होती है, तो अगर आप दो हफ्ते में एक बार उसकी क्लीनिंग करें तो आपका जनरेशन अच्छा रहेगा। करीबन अगर आपने बिल्कुल भी क्लीनिंग नहीं की तो आपका जनरेशन 10 से 20% तक आपका जनरेशन कम हो जाता है, जो नॉर्मल जहाँ पर हल्की फुल्की धूल होती है उस एरियाज़ में। बाकी इसमें मेंटेनेंस में रहता है, हमारी कंपनी से वंस इन अ क्वार्टर हम लोग साइट विजिट करते हैं, उसमें स्ट्रक्चर का कैसे है, जो नट बोल्ट सब ठीक है कि नहीं है, कहीं पर मान लीजिए कोई रस्टिंग की चांस है तो रस्टिंग तो नहीं हो रही है, बाकी जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस होते हैं उसमें कोई धूल तो नहीं है, इस टाइप के मिनिमम वो रहते हैं जो कि जिस वेंडर से भी आप लगाते हैं तो वो लोग उसको उसके ऑपरेशन की सर्विसेज देना उनका कर्तव्य है और उनको देना चाहिए। हमारी कंपनी ब्लू नेबा टेक्नोलॉजीज़ क्वार्टर में एक बार विजिट करती है साइट्स पे, जहां पर कि पूरी साइट का एक काइंड ऑफ ऑडिट होता है। रूफटॉप सोलर का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है कि इसको लगा करके आप एक अपने बहुत बड़ा एक बजट में जो आपका वो रहता है, हर महीने जो बिजली बिल रहता है उसको आप तकरीबन पूरा 90% तक आप उसको हटा सकते हैं। इसके अगर हम छोटे सिस्टम्स की बात करें 3 किलोवाट के सिस्टम की, तो अगर जो सब्सिडी मिलने के बाद इसकी आपकी करीब साढ़े चार साल में आपका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट हो जाता है। हमारी कंपनी अठारह से काम कर रही है। मैंने खुद अपने घर में 2019 मार्च में सिस्टम लगाया था, जिसने कि तकरीबन बीस हज़ार यूनिट बना बना ली हैं, तो करीब एक लाख साठ हज़ार रुपये का मेरे को फ़ायदा हो चुका है अगर हम आठ रुपये का रेट लें तो। और उसको लगाए हुए करीब सवा चार साल हुआ है और उसका मेरे को सब्सिडी वगैरह के बाद करीब एक लाख तीस हज़ार रुपये का उस समय मेरे को सिस्टम पड़ा था। तो आप खुद ही देखिए, अब जबकि इसकी लाइफ आराम से अगले बीस साल तक ये अच्छे से चलता रहेगा और इसमें कोई ऐसी ऐसी बड़ी दिक्कत दिक्कत नहीं है। दूसरी बात है कि अगर हम इसके रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट अगर हम बिजनेसेस की बात करें जहाँ पर कि पर यूनिट कॉस्ट काफ़ी कम हो जाती है क्योंकि size of the project is side of the project is very high, तो उसमें आपको तकरीबन अगर ये टैक्स बेनिफिट भी आप देख लें तो तीन साढ़े तीन साल के अंदर आपका पूरा पैसा निकल जाता है। और दूसरी बात जो सबसे ज़रूरी है वो ये है कि ये इन्फ्लेशन फ्री है। आपने एक बार जो आपने जो पैसा लगाया है, बिजली का रेट अभी मान लीजिए आठ है, आज से चार साल बाद वो बारह रुपये का हो जाएगा, तो भी आपके लिए वो आपको इस, इस इन्फ्लेशन से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है।